नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका yug charan पर। मैं आपके साथ खुशबू सिंह। आइए नजर डाल लेते हैं देश विदेश से जुड़ी कुछ बड़ी खबरों पर। टेक कंपनी माइक्रोसॉफ्ट अपने वीडियो गेम डिवीजनों से 1900 कर्मचारियों को नौकरी से निकालने की योजना बना रही है। मीडिया रिपोर्ट्स के हवाले से खबर सामने आई है।
रिपोर्ट के अनुसार इस छंटनी का असर activisionblizzard और एक्सबॉक्स सहित अन्य डिविजन्स के कर्मचारियों पर पड़ेगा। माइक्रोसॉफ्ट ने पिछले साल अड़सठ मिलियन डॉलर यानी करीब पाँच सौ पैंसठ करोड़ में activisionblizzard का अधिग्रहण किया था। रिपोर्ट्स के मुताबिक ये छंटनी माइक्रोसॉफ्ट गेमिंग डिवीजन का करीब आठ प्रतिशत हिस्सा है, जिसमें टोटल बाईस हज़ार एम्प्लॉयज़ है। मीडिया रिपोर्ट में दावा किया गया कि कंपनी के गेमिंग चीफ फिल स्पेंसर ने ईमेल भेजकर छंटनी के बारे में जानकारी दी है। स्पेंसर ने ईमेल में लिखा है, आज हम सबने मिलकर प्राथमिकताएं तय की है, जहां पर काम ओवरलैप हो रहे हैं उसकी पहचान की है। हम ये सुनिश्चित कर रहे हैं कि ग्रोथ के अवसर के लिए हम सब मिलकर काम करें।
प्रधानमंत्री narendra modi और फ्रांस के राष्ट्रपति emmanuelmacron के जयपुर दौरे पर दोनों देशों के बीच 25 साल के रिश्ते की एक नई इबारत लिखी गई, जहां दोनों वैश्विक नेताओं के बीच गजब की बॉन्डिंग देखी गई।
छब्बीस जनवरी की परेड में शामिल होने आए मैक्रो ने एक दिन पहले गुलाबी नगरी जयपुर को निहारा, जहां परकोटे में प्रधानमंत्री के साथ एक roadshow भी किया। मोदी और मैक्रो roadshow के बाद बड़ी चौपड़ के पास बने विश्व धरोहर hawa mahel को देखने पहुंचे, जहां दोनों ने hawa mahel की खूबसूरती निहारने के बाद वहां फोटो खिंचवाई और करीब 10 मिनट तक दोनों नेताओं ने hawa mahel के सामने ही अपने कुछ क्षण बिताए। वहीं मैक्रो hawa mahel की कारीगरी को देखकर हैरान रह गए। उन्होंने वहां मौजूद गाइड से कई सवाल पूछे। वहीं hawa mahel को निहारने के दौरान फ्रांसीसी राष्ट्रपति मैक्रो चकित हुए और कई सारी खिड़कियां देखकर उन्होंने पूछा कि इसमें कुल कितनी खिड़कियां हैं और इतनी खिड़कियां क्यों बनवाई गई हैं। वहीं मैक्रो के इस सवाल पर वहां मौजूद गाइड ने जवाब देते हुए कहा कि hawa mahel में कुल नौ सौ तिरपन खिड़कियां हैं और ये महल राजा ने रानियों के लिए तैयार करवाया था। इसके अलावा गाइड ने यह भी बताया कि गर्मियों के दिनों में ठंडी हवा आने के लिए महल में खिड़कियां बनवाई गई थी।
बिहार में 24 जनवरी के बाद से अचानक एक बार फिर से सियासत ने करवट ले ली है। सियासी गलियारों में मुख्यमंत्री nitishkumar के पलटी मारने की चर्चा अब जोरों पर है।
इस मामले पर कई नेताओं की प्रतिक्रिया सामने आई है। इसी क्रम में बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री और हम पार्टी के नेता जीतन राम मांझी का बयान सामने आया है। उन्होंने अपने एक सैंडल पर पोस्ट करते हुए लिखा कि आज ही हो जाएगा काजी, अरे हम खेला की बात कर रहे हैं। बता दें कि इससे पहले भी जीतन राम मांझी ने एक्स पर पोस्ट करते हुए लिखा था कि खेला चालू है, बिहार परिवर्तन की ओर अग्रसर है, जो भी होगा राज्य हित में होगा। बता दें कि बिहार के घटनाक्रम में सबसे अधिक एक्टिव जीतन राम मांझी दिख रहे हैं। वो लगातार बिहार के घटनाक्रमों पर पोस्ट करते हुए नजर आ रहे हैं। वो लगातार nitishkumar पर निशाना साध रहे हैं। जीतन राम मांझी ने कहा कि हाल ही में मैंने कहा था कि 25 जनवरी के बाद बिहार में बदलाव होगा और इसका आधार nitishkumar का बयान था।
उन्होंने राजद के खिलाफ कई बातें कही हैं। इस आधार पर हमने कहा कि गठबंधन नहीं चलेगा। nitish kumar का पीएम बनने का सपना टूट गया है, इसलिए गठबंधन तोड़कर वो लोकसभा लड़ सकते हैं। स्वतंत्र रूप से चुनाव लड़े या दूसरे गठबंधन में शामिल हो।
भारत के पचहत्तरवें गणतंत्र दिवस के मौके पर नई दिल्ली में मौजूद अलग अलग देशों की एम्बेसी ने अनोखे ढंग से गणतंत्र दिवस की बधाई दी। रूसी दूतावास ने एक वीडियो के ज़रिए बधाई संदेश दिया।
इसमें एम्बेसी स्टाफ, उनके परिजन, बच्चे और प्रोफेशनल डांसर्स के साथ गदर फिल्म के गाने मैं निकला गड्डी लेके पर थिरकते हुए नजर आए। इसके अलावा अमेरिकी एम्बेसी ने खास तरह से भारत को बधाई दी। दूतावास के वीडियो में डिप्लोमेट्स, स्टाफ, उनके परिजन रंगोली बनाते हुए नजर आए और बच्चे तिरंगा लहराते हुए नजर आए। वहीं इजरायली डिप्लोमेट्स ने भी पारंपरिक भारतीय पोशाक में भारत को गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएं दी। इजरायली एम्बेसी ने भी सोशल मीडिया पर वीडियो शेयर किया है। इसमें इजरायली राजदूत नाओर गिलोन ने कुर्ता धोती पहनकर भारत को बधाई दी। इसके अलावा दूतावास की महिला डिप्लोमेट्स ने भी साड़ी पहनकर गणतंत्र दिवस की शुभकामनाएं दी। जापान, ऑस्ट्रेलिया और ब्रिटेन के दूतावासों ने भी इस खास दिन पर बधाई दी है।
राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू गणतंत्र दिवस समारोह में पारंपरिक बग्घी में बैठकर पहुँची। उन्नीस सौ चौरासी के बाद पहली बार राष्ट्रपति ने गणतंत्र दिवस पर इस बग्घी की सवारी की।
समारोह के मुख्य अतिथि फ्रांस के राष्ट्रपति emmanuel macron भी उनके साथ बग्घी में बैठकर कर्तव्य पथ पहुँचे। पहली बार 1950 में गणतंत्र दिवस पर इस बग्घी का इस्तेमाल किया गया था। उन्नीस सौ चौरासी तक यही परंपरा जारी रही। इंदिरा गांधी की हत्या के बाद इसकी जगह हाई सिक्योरिटी कवर वाली कार इस्तेमाल होने लगी। 1950 से पहले गणतंत्र दिवस समारोह में राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने राजपथ पर हुई परेड में इसी बग्घी में बैठकर हिस्सा लिया था। शुरुआती सालों में भारत के राष्ट्रपति सभी सेरेमनी में इसी बग्घी से जाते थे और साथ ही 330 एकड़ में फैले राष्ट्रपति भवन के आसपास भी इसी से चलते थे। सोने की परत चढ़ी घोड़ों से खींची जाने वाली ये छोटी गाड़ी यानी बग्घी मूल रूप से भारत में ब्रिटिश राज के दौरान वाइसराय की थी। उन्नीस सौ सैंतालीस में आज़ादी के बाद गवर्नर जनरल के बॉडीगार्ड, जिन्हें अब राष्ट्रपति के बॉडीगार्ड के रूप में जाना जाता है, उनको 2.1 के अनुपात में भारत पाकिस्तान के बीच बांटा गया।
देश विदेश से जुड़ी तमाम खबरों को देखने के लिए यूँ ही बने रहिए हमारे साथ yug charan पर। तब तक के लिए नमस्कार।